देखकर सभी बहुत डर जाते हैं। Captain Underpants इसके बाद उस गन से खुद को सूट करते हैं, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा छोटे हो गए थे और वो गन नीचे गिर जाती है। गन को हासिल करके जॉर्ज और हेराल्ड उस गन से Captain Underpants को वापस से नॉर्मल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस दौरान जॉर्ज का एक हाथ काफ़ी बड़ा हो जाता है। प्रोफेसर को अपने सामने देखकर हेराल्ड उस पर गन से शूट करता है, लेकिन प्रोफेसर उस हमले से बच जाते हैं, जिसकी वजह से उनके पीछे मौजूद स्कूल काफ़ी छोटी हो जाती है। हेराल्ड ये देखकर डर जाता है क्योंकि स्कूल के अंदर बहुत सारे बच्चे थे। अब वो प्रोफेसर जब स्कूल को अपने हाथों में उठाकर बच्चों को डराने लगता है तो Captain Underpants प्रोफेसर से स्कूल को छीन लेते हैं, जिसके बाद जॉर्ज गन की मदद से स्कूल को वापस से नॉर्मल कर देता है और प्रोफेसर पर हमला करके उन्हें छोटा बना देता है। इसके बाद वो उस गन को तोड़ भी देता है, लेकिन इस दौरान प्रोफेसर एक मधुमक्खी पर बैठकर वहाँ से भागने में कामयाब रहता है। अब Captain Underpants भी अपने नॉर्मल साइज़ में आ गए थे, इसीलिए जॉर्ज और हेराल्ड उन्हें अपने ट्री हाउस में ले आते हैं। उन दोनों को समझ नहीं आ रहा था कि वो Captain Underpants को उनके उसी रूप में रहने दे या फिर उन्हें।